नमस्कार friends, I Devang Prajapati from Upanishad science academy Limkheda से दोस्तों, आज रोज हम स्टैंडर्ड ट्वेल्थ के अंदर इंग्लिश मीडियम में जो एक नया चैप्टर स्टार्टअप किया हुआ है कि जिसका नाम है दोस्तों Amine Compounds, उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूंगा दोस्तों। चैप्टर है हमारा चैप्टर नाइन CoordinatCompounds, उसका आज रोज वीडियो नंबर दो की बात कर रहे हैं दोस्तों। जो बच्चे चैनल में नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना दोस्तों, ताकि आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। दूसरी बात, अभी तक ये चैप्टर में दोस्तों हमने वीडियो नंबर वन देखा है, यानी कि वीडियो नंबर वन में हमने introductory portion of coordinate compounds और उसके साथ में वर्नर की थियरी हमने देखी थी वीडियो नंबर वन के अंदर। अभी आज हम ये वीडियो नंबर दो के अंदर definition of some important terms pertaining to coordination compounds के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं दोस्तों। यानी कि एक बेसिक टर्मिनोलॉजी है कुछ, ये चैप्टर को समझने के लिए कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो हमें एक एक करके देखनी है दोस्तों। तो सबसे पहले कोऑर्डिनेशन एंटाइटी क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे। So a coordination entity constitutes a central metal atom. Metal atom होगा या फिर ion bonded to a fixed number of ions और अ मॉलिक्यूल्स, उनको हम बोलते हैं कोऑर्डिनेशन एंटाइटी। जैसे कि कुछ एग्जाम्पल देखेंगे हम, C O C L three N H three three times bracket के अंदर is a coordination entity in which the cobalt ion, ये देखो कोबाल्ट आयन जो है, okay, is surrounded by, cobalt ion के आसपास क्या है, तीन क्लोरीन एटम है, ओके, एंड एमाइन है three times, okay, and three chloride, once again three chloride है और थ्री एमाइन है, ओके। इसके और कुछ एग्जाम्पल देखेंगे दोस्तों हम।
जैसे कि N आई सी ओ फोर जिसमें निकल के आसपास सी ओ फोर टाइम्स है, ऐसे ही P T C L two N H three two times जिसमें प्लेटिनम के आसपास दो क्लोरीन और दो एन एच थ्री है। देन यहाँ पे F E C N six four minus में एफ ई के आसपास सिक्स टाइम्स सी एन है। एंड देन उसके बाद हमारे पास है C O N H three six time plus three जिसमें कोबाल्ट के आसपास एन एच थ्री सिक्स टाइम है। ठीक है, तो कोऑर्डिनेशन एंटाइटी का मतलब क्या हुआ? सो फिर से coordination entity constitutes a central metal atom. Metal atom आप देख सकते हो यहाँ पे, उसके आसपास आयन है या फिर मेटल एटम के आसपास जो कुछ आयन है, ओके, वो फिक्स नंबर में जुड़े हुए होते हैं उनके पास। जैसे कि यहाँ पे कोबाल्ट है जिसके आसपास तीन क्लोरीन और थ्री एन एच थ्री है। ऐसे ही निकल के आसपास फोर टाइम सी ओ है। उसके बाद प्लेटिनम के आसपास दो क्लोरीन और दो एन एच थ्री है। ऐसे ही आयरन के आसपास छः बार सी एन है, ओके, और कोबाल्ट के आसपास एन एच थ्री छः टाइम है। ठीक है, तो ये बात हो गई दोस्तों क्या कोऑर्डिनेशन एंटाइटी की। ओके, इतना क्लियर है? ओके, चलिए अभी आगे जाएंगे हम। सेंट्रल एटम और आयन ये क्या है उसकी बात करेंगे हम। तो in a coordination entity atom और ion to which fixed number of ions और groups are bounded in a definite geometrical arrangement, उसके आसपास उनको हम सेंट्रल एटम और आयन बोलते हैं। जैसे कि उनके कुछ एग्जाम्पल हम देखेंगे। सबसे पहले N I C L two H two O four times, जिसमें N I plus two central atom है या फिर आयन बोल सकते हो आप। ऐसे ही दूसरे एग्जाम्पल है हमारे पास C O C L N H three five times plus two, जिसमें कोबाल्ट प्लस थ्री हमारा सेंट्रल एटम और आयन बोल सकते हैं। और एक एग्जाम्पल है हमारे पास F E C N six three minus, जिसमें एटम और आयन हमारा है एफ ई प्लस थ्री। तो ये बात हो गई सेंट्रल एटम और आयन की।
इसके बाद लिगेंड्स, लिगेंड क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे। सो, सबसे पहले द आयंस और molecules bound to the central atom और आयन, मेटल के आसपास कुछ आयन या मॉलिक्यूल जिसके साथ जुड़े हुए होते हैं इन दी कोऑर्डिनेशन एंटाइटी, उनको हम क्या बताते हैं? लिगेंड्स। जैसे कि दिस मे बी लिगेंड के तौर पे आपको सिंपल आयन मिल सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल है जैसे कि सी एल माइनस, फिर स्मॉल मॉलिक्यूल जैसे कि एच टू ओ और N H three. Larger molecule में आपके पास है C H two N H two, C H two N H two, that is ethane one two diamine, okay, और N C H two C H two N H two three times, nitrogen central होगा, ओके, और even the macromolecule such as proteins. तो ये कुछ लिगेंड के एग्जाम्पल्स है हमारे पास, ठीक है दोस्तों। नाउ सेंट्रल एटम और आयन, जिसमें हमारे पास है यूनिडेंटेट लिगेंड। अभी ये लिगेंड के अंदर यूनिडेंटेट लिगेंड क्या है, ये कौन सा टॉपिक है हमारा, लिगेंड वाला, ओके। तो उसमें यूनिडेंटेट लिगेंड क्या है, अभी यहाँ पे और एक क्वेश्चन मैं पूछ बोल सकता हूँ कि क्लासिफिकेशन ऑफ लिगेंड, लिगेंड का क्लासिफिकेशन अगर आपको पूछ रहे हैं दोस्तों तो भी आंसर में यही लिखना है। तो सबसे पहले देखते हैं यूनिडेंटेट लिगेंड क्या है वो। तो देखिए, when a ligand is bound to a metal ion through a single donor atom as with Cl minus, H2O और NH3, the ligand is said to be unidentate ligand. तो लिगेंड मेटल आयन से बाइंड है किसकी वजह से, सिंगल डोनर एटम के वजह से। तो उसमें सिंगल डोनर एटम का एग्जाम्पल ले रहे हैं हम, C L minus, H two O, N H three, the, okay, ये सब एग्जाम्पल किसके है, यूनिडेंटेट लिगेंड के।
नाउ तो ये तो बात हुई यूनिडेंटेट लिगेंड की। नाउ डाइडेंटेट लिगेंड क्या है? तो देखो, when a ligand can bind through, single से बाइंड था तो उसको हमने क्या बोला, यूनिडेंटेट लिगेंड, ठीक है। अभी हमारी बात है didentate ligand. So when a ligand can bind through two donor atom, दो डोनर एटम के साथ वो जुड़ा हुआ है, ओके। जैसे कि एग्जांपल है ethane one two diamine, that is C H two N H two, C H two N H two, ethylene diamine बोल सकते हैं या इथेन वन टू डायमाइन बोल सकते हैं। और C two O four minus two जिसको हम ऑक्सलेट आयन बोलते हैं, तो ये दोनों डाइडेंटेट लिगेंड के एग्जाम्पल है हमारे पास। किसके? डाइडेंटेट लिगेंड के, ओके। तो ये बात हुई यूनिडेंटेट लिगेंड क्या है वो और डाइडेंटेट लिगेंड क्या है वो, दोनों के एग्जाम्पल के साथ। थर्ड है हमारे पास पॉलीडेंटेट लिगेंड। क्या है? पॉलीडेंटेट लिगेंड। तो नेम से ही पता चल जाता है, पॉली मीन्स मैनी, ओके, जिसमें मैनी डोनर एटम होते हैं या फिर आयन होते हैं, ठीक है। जैसे कि when several donor atoms, many ये बोलो या सेवरल बोलो तो भी चलता है, okay. When several donor atoms are present in a single ligand, जैसे कि N C H two C H two N H two three times, the ligand is said to be the polydentate, okay. तो ये बात हो गई लिगेंड क्या है और उनका क्लासिफिकेशन, जिसमें हमने यूनिडेंटेट लिगेंड क्या है उसका एग्जाम्पल, डाइडेंटेट लिगेंड क्या है उनका एग्जाम्पल और पॉलीडेंटेट लिगेंड क्या है उनका एग्जाम्पल हमने देखा। अभी सपोज आपको सीधा EDTA के बारे में पूछते हैं, EDTA that is ethylene diamine tetra acetate. जैसे कि देखो C H two C H two, ये हो गया इथिलीन, एक बार एमाइन दो बार एमाइन, इसलिए उसको डायमाइन बोलते हैं। चार बार एसीटेट है, ये वन टाइम एसीटेट, ये टू टाइम एसीटेट, ये थ्री टाइम एसीटेट और ये लास्ट में four time acetate. Okay, so इसका जो नाम है इथिलीन डायमाइन टेट्रा एसीटेट, वो ये स्ट्रक्चर के ऊपर से हमें पता चल जाता है। तो ये EDTA क्या है भाई, उसकी बात करते हैं। Ethylene diamine tetraacetate ion EDTA four minus is an important hexadentate ligand. ये पॉलीडेंटेट लिगेंड जो है उसके एग्जाम्पल में आता है कि जो हेक्साडेंटेट एग्जाम्पल का, हेक्साडेंटेट लिगेंड का एग्जाम्पल है।
It can bind through two nitrogen and four oxygen atoms to a central metal ion. दो नाइट्रोजन और चार ऑक्सीजन के साथ वो जुड़ सकता है, इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं, हेक्साडेंटेट लिगेंड। उनका जो स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे हम देख सकते हैं, जिसमें ethylene diamine and one two three four tetra acetate, that is E D T A. इसके बाद लिगेंड के अंदर हमारे पास when di और polydentate ligand uses its two or more donor atoms to bind single metal atom ion is said to be the chelate ligand. तो किलेट लिगेंड क्या है उसकी बात हम करेंगे। When di और पॉलीडेंटेट लिगेंड, आपके पास डाइडेंटेट लिगेंड या फिर पॉलीडेंटेट लिगेंड है। डाई डाई डाइडेंटेट लिगेंड के एग्जाम्पल में हम ऑक्सीलेट ले सकते हैं, इथिलीन डायमाइन ले सकते हैं, ओके। पॉलीडेंटेट के एग्जाम्पल में हम EDTA ले सकते हैं। Uses its two or more donor atoms, वो एक से ज़्यादा डोनर एटम, दो से ज़्यादा, सॉरी, दो से ज़्यादा डोनर एटम का इस्तेमाल करते to bind with a single metal ion, एक ही मेटल आयन के साथ जुड़ने में, तो उनको हम किलेट लिगेंड बोलते हैं। The number of such ligating groups is called the denticity of the ligand. Number of such ligating group, जितने लाइगेटिंग ग्रुप है उनके नंबर को हम क्या बोलते हैं, denticity of the ligand. Such complex is called chelate complexes, which are having the tendency to, to be more stable than the similar complexes containing the unidentate ligand. तो वो यूनिडेंटेट लिगेंड की कंपैरिजन में ज़्यादा स्टेबल होते हैं। Okay, now next topic that is ambidentate ligand. क्या दिया गया है, ambidentate ligand. So ligand which can ligate through two different atoms. एक ही लिगेंड है पर एक ही लिगेंड दो अलग-अलग एटम से लाइगेट हो जाते हैं, ऐसे लिगेंड को हम एम्बीडेंटेट लिगेंड बोलते हैं। जैसे कि उनके एग्जाम्पल हम देखेंगे ताकि उससे हमें और क्लियर हो जाए। Example of such ligands are NO2 minus one and S C N minus one ions. तो ये दोनों के एग्जाम्पल हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले है हमारे पास NO2 minus one के अंदर नाइट्राइटो, जिसमें ये मेटल एटम है, वो कनेक्शन में सीधा नाइट्रोजन के जो N O two minus one है उसमें नाइट्राइटो में नाइट्रोजन एटम के साथ ये मेटल जुड़ा हुआ है, ये एरो के साथ आप देख सकते हो। ऐसे ही यही लिगेंड नाइट्राइटो यहाँ पे देखो ऑक्सीजन एटम के साथ जुड़ा है, नाइट्रोजन के बदले ये मेटल एटम ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है सीधा। तो लिगेंड एक ही है और उसमें एक जगह पे नाइट्रोजन जुड़ रहा है मेटल के साथ और दूसरे एग्जाम्पल में ऑक्सीजन मेटल एटम के साथ जुड़ रहा है, दोनों है नाइट्राइटो ही। ओके, ऐसे ही दूसरा एक एग्जाम्पल देखेंगे हम, थायोसाइनेटो, जिसमें ये मेटल एटम के साथ सल्फर जुड़ा हुआ है। ओके, और आइसोथायोसाइनेटो जिसमें मेटल एटम के साथ सल्फर के बदले नाइट्रोजन जुड़ा हुआ है। Okay, so ligand which can ligate through two different atom is called ambidentate ligand. और उसके हमारे पास दो एग्जाम्पल है, N O two minus one and S C N minus one. Okay, तो ये बात हो गई दोस्तों एम्बिडेंटेट लिगेंड क्या है और उनके एग्जाम्पल की। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट टॉपिक हमारा है कोऑर्डिनेशन नंबर। ओके, कौन सा टॉपिक है? कोऑर्डिनेशन नंबर। तो चलिए देखते हैं ये कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है। सबसे पहले मैं आपको वो दिखाऊंगा। तो देखो, the coordination number that is, जिसको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं, सी एन। क्या बोलते हैं? C N. So coordination number of a metal ion in a complex can be defined as number of ligand donor atoms to which metal is directly bonded. Metal कितने लिगेंड के साथ सीधा जुड़ा हुआ हो उनको वो नंबर को हम क्या बोलते हैं? कोऑर्डिनेशन नंबर। मेटल सीधा कितने लिगेंड के साथ जुड़ा हुआ हो। ओके, जैसे कि एग्जांपल लेंगे हम P T C L six two minus. Okay, इसमें देखो मेटल जो है, ओके, कोऑर्डिनेशन नंबर में P T C L six two minus, जिसके अंदर आप देख सकते हो। फिर दूसरा है N I N H three four times two plus, F E F E C two O four three three minus, then C O. अभी देखो इसमें ये है जो सबसे पहले एग्जाम्पल दिए ये पी टी सी एल वाले, वो यूनिडेंटेट लिगेंड के एग्जाम्पल है। ओके, ये क्लोरीन भी है और एन एच थ्री भी है, ठीक है। तो ये P T C L four, P T C L six minus two, okay, इसके अंदर प्लेटिनम का कोऑर्डिनेशन नंबर, ओके, ये छः हो जाएगा, इसमें फोर है क्योंकि देखो ये क्लोरीन छः बार है, ऐसे ही निकल यहाँ पे देखो एन एच थ्री जो है फोर टाइम्स है। ओके, तो ये यूनिडेंटेट के एग्जाम्पल है, जबकि डाइडेंटेट के एग्जाम्पल में है हमारे पास ऑक्सलेट, देखो ये ऑक्सलेट और ये है इथिलीन डायमाइन, वो भले तीन बार हो, ये तो तीन ही बार है, ठीक है, पर वो खुद डाइडेंटेट है तो थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा आयरन के लिए। ऐसे ही कोबाल्ट के लिए भी यहाँ पे थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे F E C, F E C two O four three three minus का जो कोऑर्डिनेशन नंबर है वो छः हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे कोबाल्ट का भी छः होगा। ओके, क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या है, डाइडेंटेट, और यहाँ पे यूनिडेंटेट है। Okay, now it is important to note here that coordination number of the central atom or ion is determined only by the number of sigma bond, यानी कि जितने सिग्मा बॉन्ड है उसके नंबर से ही ये डिटरमाइन हो सकता है। Okay, by the ligand with the central atom और आयन। अगर वहां पे कहीं पे पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ है between the ligand and the central atom और आयन, ओके, तो वो यहाँ पे ये पर्पस के लिए कोऑर्डिनेशन नंबर काउंटिंग में हेल्पफुल होने वाले नहीं है। ओके, तो सिर्फ सिग्मा बॉन्ड का ही काउंटिंग करना है। ओके, कोऑर्डिनेशन नंबर के अंदर पाई बॉन्ड का काउंटिंग करना नहीं है। ओके, नेक्स्ट कोऑर्डिनेशन स्फीयर क्या है हमारे पास, कोऑर्डिनेशन स्फीयर। तो चलिए ये भी देखते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर क्या है उसके एग्जाम्पल के साथ। तो सबसे पहले द सेंट्रल एटम और ion and the ligands attach to it are enclosed in a square bracket. जो एटम होता है वो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एनक्लोज्ड होता है। Okay, and is collectively termed as the coordination sphere. वो जो पूरा स्क्वायर ब्रैकेट है, पूरा का पूरा, वो पूरे स्क्वायर ब्रैकेट जो है, ये स्क्वायर ब्रैकेट को हम क्या बोलते हैं, coordination sphere. Okay, then the ionizable groups are written outside the bracket and are called as an counter ions. Bracket के बाहर हम जो लिखते हैं, ठीक है, फिर वो लेफ्ट हैंड साइड हो या फिर राइट हैंड साइड हो, उनको हम काउंटर आयंस बोलते हैं, जो कि आयोनाइजेबल है। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं हम K four F E C N six, जिसमें अगर इसका आयोनाइजेशन हम करें तो इसमें दो आयंस बनेंगे, एक है के प्लस वन जो फोर बार है, इसलिए आगे फोर के प्लस वन लगाएँगे हम, ठीक है। और दूसरा जो आयन मिलेगा हमें F E C N six पूरा स्क्वायर ब्रैकेट, ओके, जिसका ओवरऑल चार्ज हो जाएगा माइनस फोर, क्योंकि यहाँ पे प्लस फोर हो जाएगा, फोर वन ज़ा फोर, सो ये प्लस फोर, तो ये सामने माइनस फोर पूरा कोऑर्डिनेशन स्फीयर हो जाएगा। ओके, तो इसको हम काउंटर आयन बोलेंगे और ये हो जाएगा आपका coordination sphere. Okay, now coordination polyhedron. तो ये कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन क्या है दोस्तों, चलिए वो भी देखते हैं। The spatial arrangement of the ligand atoms which are directly attached to the central atom or ion define the coordination polyhedron about the central atom. फिर से जो थ्री डायमेंशन अरेंजमेंट है लिगेंड का मेटल के आसपास, ओके, उसको हम कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन बोलते हैं। जैसे कि the most common coordination polyhedra are, तीन दिया गया है, सबसे ज़्यादा कॉमन जो है वो एक है ऑक्टाहेड्रल, दूसरा है स्क्वायर प्लेनर और तीसरा है टेट्राहेड्रल। ओके, क्या क्या है? ऑक्टाहेड्रल, ओके सबसे पहला, दूसरा है हमारे पास स्क्वायर प्लेनर एंड तीसरा है हमारे पास टेट्राहेड्रल। ओके, अभी देखते हैं इसका शेप कैसा होता है। तो देखो सबसे पहले हमारे पास है एम, एम का मतलब मेटल, एम का मतलब क्या हो जाएगा, एम का मतलब मेटल आयन, ओके, और एल का मतलब हो जाएगा लिगेंड। ओके, तो इसमें सबसे पहले हमारे पास कॉमन वाला है ऑक्टाहेड्रल। क्या शेप है? ऑक्टाहेड्रल, जिसमें मेटल सेंट्रल एटम है, जिसके आसपास सिक्स डिफरेंट डायरेक्शन में आपके पास लिगेंड जुड़ा हुआ हो। ओके, अभी उसका एक एग्जाम्पल हम देखेंगे। ओके, ऑक्टाहेड्रल का, तो मेटल की जगह हम ले लेंगे कोबाल्ट। ओके, सेंट्रल में एक ऊपर, ऊपर की ओर एक लिगेंड हम लगा रहे एन एच थ्री, ठीक है, एक नीचे की ओर लगा रहे दूसरा एन एच थ्री, ऐसे ही और एक एग्जाम्पल यहाँ पे लिगेंड एन एच थ्री तीसरी बार। ऐसे ही ये वाली डायरेक्शन में हम लगा रहे हैं N H three. Okay, then still यहाँ पे हम लगा रहे हैं एन एच थ्री। ऐसे ही ये वाली डायरेक्शन में भी एन एच थ्री लगा रहे हैं। ठीक है, तो एन एच थ्री छः बार हो गया है। ओके, और इसका ओवरऑल चार्ज जो है, पहले स्क्वायर ब्रैकेट बना लेता हूं मैं। Okay, C O N H three six time, और ये पूरा जो चार्ज है वो है प्लस थ्री। ओके, तो ये ऑक्टाहेड्रल का एग्जाम्पल है। ओके, ऐसे ही आगे बढ़ेंगे हम टेट्राहेड्रल। ओके, तो टेट्राहेड्रल का एग्जाम्पल हम लेते हैं जिसमें मेटल सेंट्रल एटम है, तो यहाँ पे मेटल की जगह हम लगाएंगे एन आई, ऊपर की ओर लिगेंड है हमारे पास सी ओ, ऐसे ही यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड सी ओ, थोड़ा वाइड राइट में वो हो जाएगा सी ओ तीसरी बार, और ये डैश वाली लाइन ये भी हो गया सी ओ। तो ये हो गया N I C O four और स्क्वायर ब्रैकेट। ओके, तो ये टेट्राहेड्रल का एग्जाम्पल है दोस्तों। इसके आगे और एक कॉमन वाला है हमारे पास स्क्वायर प्लेनर। ओके, तो स्क्वायर प्लेनर का एग्जाम्पल जिसमें सेंट्रल मेटल एटम, जिसमें मेटल की जगह हम ले रहे हैं प्लेटिनम, बाकी चारों कॉर्नर में लिगेंड हमारा रहेगा C L, C L, C L, C L. Okay, और फोर टाइम्स हो गया, ओवरऑल स्क्वायर ब्रैकेट लगाएंगे P T C L four minus two. तो ये हो गया स्क्वायर प्लेनर का एग्जाम्पल। ओके, तो ये जो ज़्यादा कॉमन है तीन, एक है ऑक्टाहेड्रल, दूसरा है स्क्वायर प्लेनर और तीसरा है टेट्राहेड्रल। ओके, नाउ और कुछ एग्जाम्पल हम लेंगे।
कि जो कॉमन नहीं है पर वो भी होता है भाई। ओके, एक है ट्रायागोनल बाइपिरामिडल और दूसरा है स्क्वायर पिरामिडल। तो ट्रायागोनल बाइपिरामिडल में सेंट्रल एटम हो जाएगा मेटल और ऊपर नीचे लेफ्ट हैंड साइड तीन जगह पे लिगेंड और दो राइट हैंड साइड पे आपको दिख रहे हैं, टोटल फाइव लिगेंड है। ओके, ऐसे ही, अ, स्क्वायर पिरामिडल में भी फाइव टाइम्स लिगेंड है सेंट्रली मेटल एटम के आसपास। Okay, now oxidation number of central atom ये क्या है, चलिए ये भी देखते हैं। तो सबसे पहले the oxidation number of the central atom in a complex is defined as the charge it would carry if all the ligands are removed along with the electron pairs that are shared with the central atom. पूरा स्क्वायर ब्रैकेट होता है और मेटल एटम का ऑक्सीडेशन नंबर अगर हमें ढूंढना है तो उसके आसपास जो भी लिगेंड जुड़े हुए हो वो सभी लिगेंड अपना खुद का इलेक्ट्रॉन पेयर लेके निकल जाएंगे और बाद में जो मेटल एटम के पास बचेगा उसको हम क्या बोलते हैं, oxidation number of the central atom. The oxidation number is represented by a Roman numeral in parenthesis following the name of the coordination entity. तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। For example the oxidation number of copper in C U C N four times minus three is plus one. तो इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, कॉपर और ब्रैकेट में रोमन नंबर में वन लिखेंगे। ओके, तो इसको ऐसे रिप्रेजेंट करना है। Now the next topic that is homoleptic and heteroleptic complexes. Homo मतलब सेम, हिट्रो मतलब डिफरेंट। सो सबसे पहले होमोलेप्टिक के बारे में हम देखेंगे। सो क्या है ये होमोलेप्टिक, ये देखते हैं। Complexes in which a metal is bound only with the one kind of the donor group. एक ही टाइप के लिगेंड के साथ सेंट्रल मेटल एटम जुड़ा हुआ हो तो ऐसे कॉम्प्लेक्स को हम होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल में है हमारे पास C O N H three six time plus three, जिसमें एन एच थ्री एक ही टाइप का लिगेंड है कि जो कोबाल्ट के आसपास छः जगह पे जुड़ा हुआ है अलग-अलग डायरेक्शन में, यानी कि एक ही टाइप का, I am not saying that only one ligand, एक ही टाइप का लिगेंड जुड़ा हुआ हो तो उनको हम होमोलेप्टिक लिगेंड या फिर होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्सेस बोल सकते हैं।
कॉम्प्लेक्सेस हेटेरोलेप्टिक में क्या होता है ये देखते चलिए। So complexes in which metal is bound to more than one kind of donor groups. Metal atom के आसपास दो अलग-अलग तरीके के लिगेंड जुड़े हुए होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल देखो, C O N H three four time C L two plus, जिसमें दो क्लोरीन है और एन एच थ्री चार बार है, यानी कि एक लिगेंड एन एच थ्री है और दूसरा लिगेंड सी एल है। ठीक है, तो दो अलग-अलग लिगेंड है, इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं, हेटेरोलेप्टिक कॉम्प्लेक्सेस। सो ये बात हो गई होमोलेप्टिक एंड हेटेरोलेप्टिक की। That's all, will be keeping it till here. इसमें किसी को कुछ भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जाके आप कमेंट कर सकते हो। इवन मेरा telegram channel भी है, जिसमें अगर आपको ज्वाइन होना हो तो नीचे ये वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर वो link भी आपको मिल जाएगी। Okay, that's all, thank you.